दोस्तों, इन दिनों कांग्रेस कार्यकर्ताओं की तरफ से लोकतंत्र बचाने के लिए जबरदस्त तरीके की रैलियां निकाली जा रही है। लोकतंत्र इसलिए बचाया जाना है क्योंकि राहुल गांधी की सदस्यता चली गई है और इस सदस्यता को रद्द करने के बाद से ही कांग्रेस कार्यकर्ता सड़कों पर उतारू हैं। हर तरफ, हर राज्य में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का विशाल जुलूस, विशाल प्रदर्शन जो है वो साफ तौर पर देखने को मिल रहा है। अब एक और वीडियो सामने आई है दोस्तों, जहां पर रातों रात भीड़ जो है इस रैली का हिस्सा बन गई। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो श्रीनिवास की तरफ से शेयर किया गया है और इस भीड़ को अगर आप देखेंगे तो हाथों में टॉर्च की लाइट लिए कांग्रेस कार्यकर्ता सड़कों पर उतर आए हैं। शिमला में, जी हाँ, ये बताया जा रहा है कि ये शिमला की तस्वीरें हैं। शिमला में युवा कांग्रेस का लोकतंत्र बचाओ मार्च जो है वो देखने को मिल रहा है। हाथों में मशाल है, हाथों में टॉर्च लाइट है, कांग्रेस का झंडा है और राहुल गांधी की तस्वीर है। राहुल गांधी के सपोर्ट में, समर्थन में ये भीड़ जो है कांग्रेस कार्यकर्ताओं की वो साफ तौर पर देखने को मिल रही है और कहा जा रहा है कि हम जो है लोकतंत्र को बचाने के लिए ऐसे ही सड़कों पर उतरते हुए नजर आएंगे। दोस्तों, हमने आपको कई राज्यों की वीडियो दिखाई है जहां पर कांग्रेस कार्यकर्ता का जो प्रदर्शन है वो सीधे तौर पर सरकार को घेरने के लिए निकाला जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले ही हमने आपको केरला की तस्वीरें दिखाई थी जहां पर रात के अंधेरे में मशाल जुलूस निकाला गया था। उससे पहले जो है तमिलनाडु की तस्वीरें दिखाई, उसके बाद फिर हमने कर्नाटक की तस्वीर दिखाई, मध्य प्रदेश की दिखाई, दिल्ली के कई हाईवेज़ में जो है दिल्ली जयपुर हाईवे वहाँ की दिखाई, हरियाणा की दिखाई और आज हिमाचल प्रदेश की तस्वीरें भी कुछ इसी तरीके से नज़र आ रही है। शिमला, वहाँ पर कांग्रेस कार्यकर्ता जो हैं वो अपना विरोध जताते हुए नजर आ रहे हैं। हाथों में पोस्टर, बैनर, मशाल लेकर सड़कों पर उतर आए हैं। दोस्तों, राहुल गांधी की सदस्यता जाने के बाद कांग्रेस ने ठान लिया है कि वो इसी तरीके से प्रदर्शन करते रहेंगे, इसी तरीके से जो है लोकतंत्र को बचाने की आवाज़, मुहिम जो कह लीजिए वो करते हुए नजर आएंगे। जब से राहुल गांधी की सदस्यता सूरत कोर्ट की तरफ से, सूरत की निचली अदालत की तरफ से जो है सज़ा सुनाई गई, उसके बाद जो है सदन में, सदन के स्पीकर द्वारा इस पूरे कार्रवाई पर जो एक्शन लिया गया, उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई, तब से कांग्रेस जो है वो काफ़ी गुस्से में नज़र आ रही है। बैठक पर बैठक हो रहा है, विपक्षी दल एकजुटता दिखा रहे हैं, एक साथ आए हैं। कुछ विपक्षी दल जो है विरोध भी कर रहे हैं, जैसा कि Adani मुद्दों मुद्दे को ही ले लीजिए कि Adani का मुद्दा जब से सुर्खियां बटोर रहा है, जब से राहुल गांधी Adani को लेकर सवाल पूछ रहे हैं, सदन के अंदर भी उन्होंने सवाल पूछा था Adani और मोदी के रिश्ते के बारे में, लेकिन उसका जवाब आज तक नहीं मिला।
लेकिन हाँ, कुछ पार्टियों का साथ समर्थन ज़रूर मिला है, लेकिन कुछ पार्टियों का विरोध भी देखने को मिल रहा है। जैसे शरद पवार को ही ले लीजिए, जेपीसी की मांग को सीधे तौर पर कह रहे हैं कि ये जो है एक एजेंडा के तहत है, Adani को घेरने की कोशिश है। कुछ लोग इसको भी विरोध कर रहे हैं कि ये लोग जो है महुआ मोइत्रा जो है उनको ले लीजिए, तो वो इस कह रही हैं कि वो खुद Adani से मिले हुए हैं शरद पवार, जो इसका विरोध नहीं कर रहे हैं। तो यानी कि ये जो लड़ाई है, ये जो राजनीति की लड़ाई है, वो सीधे तौर पर एक दूसरे को शह और मात देने की लड़ाई है और कौन किसको शह देता है वो तो वक्त बताएगा दोस्तों। लेकिन फिलहाल जो तस्वीरें आपको शिमला की नज़र आ रही है वो राहुल गांधी के सपोर्ट और समर्थन के लिए सड़कों पर कार्यकर्ताओं का भीड़ तांता जो है वो सीधे तौर पर दिखाई दे रहा है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।